हरे कृष्णा दोस्तो मैं दीप्ती आपका हादिक स्वागत करती हूँ हमारी यूटूब चैनल सपनों के रहसे मैं उमीद करती हूँ दोस्तो आप सब अच्छे होंगे स्वस्थ होंगे मस्थ होंगे आपके उपर भवान की कृपा सदेब बनी रहे आपका दिन मंगल में हो दोस्तो आज हम बात करेंगे कि अगर सपने में आपको पीपल का पेड़ दिखाई देता है तो इस सपने का क्या अर्थ होता है और इस सपने से हमें क्या फल प्राप्त होता है यदि आपको सपने में पीपल का पेड़ दिखाई देता है दोस्तों तो यह साधारन सपना नहीं है सपन सात्र के अनुसार यह सपना सुक सांती प्राप्ति का इशारा करता है और आपकी परिशानियों का अंत होने का भी संकेत देता है दोस्तों अगर आप सपने में पीपल के पत्ते देखते हैं तो इसका अर्थ है कि आप आर्थिक रूप से मजबूत होने वाले हैं आपकी सोई हुई किसमत जगने वाली है दोस्तों अगर आप सपने में बहुत सारे पीपल देखते हैं तो यह सपना बहुत ही लावधायक माना जाता है. आपको बिजनिस में बहुत फाइदा होने वाला है. यदि आप नौकरी करते हैं, तो आपकी नौकरी में प्रमोचन मिल सकता है. दोस्तो यदि आप सपने में पीपल की पेड को पानी देते हुए देखते हैं, तो इस सपने का अर्थ है कि आपकी जल्द ही कोई मनुकामना पूर्ण होने वाली है दोस्तो यदि आप सपने में पीपल के पेड़ के चक्कर लगाते हुए देखते हैं तो यह सपना आपकी मन की सांती प्राप्त होने का इशारा करता है दोस्तों पर अगर आप सपने में पीपल के पेड को काटते हुए पीपल के पत्ते तोड़ते हुए पीपल के पेड से नीचे तोड़ते हुए देखते हैं तो यह सपना सुब संकेत नहीं देता यह असुब सपना है इसका अर्थ है कि आपको आने वाले दिनों में हार का सामन खढ़ना पड़ सकता है दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको आज की जानकारी अच्छी लगी होगी दोस्तों अगर आपको हमारी जानकारी अच्छी लगती है तो हमारे चैनल सपनों के रहस्टे को like, subscribe और share अवश्य करें धन्यवा दोस्तों